आपके लव रिलेशन में क्या गुड न्यूज़ मिलेगी आपको? नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सब? हम आशा करते हैं आप सब खुश होंगे, सेहतमंद होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे, बहुत सारी सक्सेस हासिल कर रहे होंगे। हमारी ईश्वर से आप सभी के लिए यही प्रार्थना है कि आपके जो भी सपने हैं, जो भी इच्छाएँ हैं, वो सब पूरी हो जाएँ। जो पॉजिटिव है वो आपको मिल जाए और जो नेगेटिव हो वो आपसे दूर रहे। आज हम आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक लेकर आए हैं कि आपके लव रिलेशन में क्या गुड न्यूज़ आपको मिल सकती है। आपके सामने दो तस्वीरें हैं, दो नंबर हैं, आपको जो ज़्यादा आकर्षित करे उसे आपको चुन लेना है। सबसे पहले आंखें बंद करके डीप ब्रीदिंग करनी है और फिर एक ऑप्शन चुन लेना है उनके बारे में सोचकर, फिर अपनी रीडिंग देख लेनी है। किसी कारण से अगर आपके चुने हुए ऑप्शन की रीडिंग आपसे मैच ना हो तो दूसरा भी सुनकर देख लीजिए, हो सकता है वो पूरा मैच कर जाए और ऑप्शन चुनने में कोई मिस्टेक हो गई हो। I hope आप समझ गए होंगे। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके, लाइक करके हमें थोड़ा सा मोटिवेट कर सकते हैं अगर आपका दिल करे तो। अब हम बात करेंगे फर्स्ट नंबर ऑप्शन की, 101 जिस किसी ने भी चुना है उनके लिए साइन और एलिमेंट है यहाँ बहुत ही strong sign, fire sign. Aries, Leo, Sagittarius की एनर्जी बहुत है। निश्चय धनुराशि, जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि भी है। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि भी है, लेकिन कर्क, वृश्चिक, मीन राशि की एनर्जी थोड़ा सा कम है यहाँ पर। बात कर लेते हैं डेट ऑफ बर्थ की, तो यहाँ आपकी या आपके पर्सन की डेट ऑफ बर्थ हो सकती है किसी भी महीने की 26 तारीख, 2 तारीख, 8 तारीख, 28 तारीख, 10 तारीख, 22 तारीख, 13 तारीख, 6 तारीख, 7 तारीख। ये डेट ऑफ बर्थ हो सकती हैं आपकी या आपके पर्सन की। अब हम बात करते हैं बर्थ मंथ की, तो बर्थ मंथ हो सकता है मार्च, अक्टूबर, मई, दिसंबर, अगस्त और फरवरी। ये बर्थ मंथ हो सकते हैं आपके या आपके पर्सन के जन्म के महीने। अब बात कर लेते हैं नेम के इनिशियल की। आपका या आपके पर्सन के नेम का फर्स्ट लेटर या नाम का पहला अक्षर हो सकता है J, I, S, Q, M, Y, O, K, C और डब्लू। ये नेम के इनिशियल हो सकते हैं।
कंडीशन की बात करें तो यहाँ हम देख रहे हैं बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो सेपरेशन की कंडीशन में है, बहुत अच्छा नहीं चल रहा है रिश्ता। शुरुआत तो बहुत अच्छी थी, लेकिन पिछले कुछ दिनों से यहाँ ऐसा लग रहा है कि आपको इग्नोर कर रहे हैं। आपके पर्सन आपसे बात करने से बचते हैं। अगर आप उन्हें फ़ोन कॉल करते हैं या तो फिर मिलने की कोशिश करते हैं या मैसेज करते हैं तो उसका रिप्लाई वो जल्दी देते नहीं। कई बार आप दोनों के बीच कुछ ऐसे झगड़े हो गए हैं कि अब ऐसा लग रहा है कि ये रिश्ता बचेगा भी या नहीं। बहुत अच्छा नहीं चल रहा है कहना चाहिए। चीज़ें बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हैं, बहुत ज़्यादा परेशानियाँ आप दोनों के इस रिश्ते में आप पिछले कुछ दिनों से महसूस कर रहे हैं। कारण इसका आप दोनों से ज़्यादा किसी और थर्ड पार्टी की इन्वॉल्वमेंट, वो थर्ड पार्टी ये नहीं कि आपके पर्सन का किसी और से अफेयर है और वो थर्ड पार्टी कहलाता है, तो ऐसा नहीं है। थर्ड पार्टी हाँ उनके दोस्त भी हो सकते हैं जो बहुत इंटरफेयर करते हैं। थर्ड पार्टी कभी आपकी फैमिली हो सकती है या तो फिर उनकी फैमिली का कोई इंसान हो सकता है जो बहुत ज़्यादा इंटरफेयर करता है आपके इस रिश्ते में। कहीं ना कहीं आप दोनों के रिश्ते में दूसरे लोगों का, बाहरी लोगों का बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट या बहुत इंटरफेयर करना चलता है। इस वजह से आप दोनों के बीच गलतफहमियां होती हैं, झगड़े कई बार तो आप दोनों की नहीं किसी और की ही वजह से हो जाते हैं। किसी और की बात चल रही है और आप दोनों के बीच झगड़े हो जाएंगे। कई बार आपको ऐसा महसूस होता है कि हम तो बेकार की ही बात पे झगड़ रहे थे, ये बात तो हमसे रिलेटेड ही नहीं थी। तो ऐसा ऐसा हो रहा है कि कुछ ना कुछ जैसे एक बहाना चाहिए होता है और लड़ाइयाँ शुरू हो जाती हैं। इस वजह से आप थोड़े दिनों से उनसे कटे-कटे रहने लगे हैं या तो फिर उन्होंने आपको ब्लॉक कर दिया है। कहीं ना कहीं हम देख रहे हैं यहाँ सेपरेशन की कंडीशन है। अब आप के पर्सन ऑनलाइन मिले हों, ऑफलाइन मिले हों, कॉलेज फ्रेंड भी हो सकते हैं। कंडीशन सबकी डिफरेंट डिफरेंट हो सकती है क्योंकि यहाँ बहुत सारे लोगों की एनर्जी होती है। पर अभी परिस्थिति बिल्कुल ऐसी ही होगी कि रिश्ते में अच्छा नहीं चल रहा है कुछ। डियर पाइल नंबर वन, जिस किसी ने भी चुना है तो उनका रिश्ता बहुत ज़्यादा ऑन ऑफ की कंडीशन से गुजर रहा है, बहुत परेशानियों का दौर चल रहा है, सेपरेशन की कंडीशन चल रही है बहुत सारे लोगों के लिए। आपके पर्सन ने आपको ब्लॉक कर रखा है या आपने उनसे दूरियां बना ली हैं। अब इस रिश्ते में होप थोड़ा कम बची है। आपको अब ऐसा लगने लगा है कि सेल्फ रिस्पेक्ट से आप ही कंप्रोमाइज़ करते हैं, आप ही हमेशा आगे बढ़कर दोस्ती की बातें कर लेते हैं, या तो फिर जब लड़ाइयाँ हो जाती हैं तो आप भले ही उनकी गलती हो फिर भी वो सॉरी नहीं बोलेंगे, बल बल्कि आप ही उनसे बात करेंगे, आप ही फ़ोन लगाएंगे तब बात करेंगे वो। इस तरह से आपने बहुत दिनों से यही महसूस किया है। अब आप नहीं चाहते बार बार यही चीज़ें दोहराना।
डियर, अगर ऐसा कुछ है आपके रिश्ते में तो हम बताएँ अब आगे आपको क्या गुड न्यूज़ मिल सकती है। गुड न्यूज़ ये मिल सकती है कि जब से आपने उनसे दूरियाँ बनाई हैं या तो फिर उन्होंने ही आपको ब्लॉक कर दिया है, तब से उन्होंने एक चीज़ महसूस की है कि जो दूसरे लोग आप दोनों के बीच गलतफहमी क्रिएट कर रहे थे, बना रहे थे या तो फिर आपके कान भर रहे थे, वो लोग सच्चे नहीं थे, झूठ था उनकी बातों में बहुत ज़्यादा। उन, उन्हें ये झूठ समझ में आने लगा है। उनके सामने कई बातें ऐसी आई हैं जब उन्होंने महसूस किया है कि आप गलत नहीं थे, किसी और ने गलत गलत बातें आपके ख़िलाफ़ उनके कानों में भरी थी और उन्होंने विश्वास कर लिया था। डियर, उन्हें धीरे धीरे रियलाइज़ हो रहा है कि आपके इस रिश्ते के साथ जो उन्होंने किया वो अच्छा नहीं किया। उन्हें अपनी गलती का एहसास हो रहा है, लेकिन यहाँ हम बताएँ आपके पर्सन के अंदर एक ईगो बहुत ज़्यादा है, तो वो बहुत जल्द आपके सामने आकर ये सारी बातें मानेंगी नहीं। वो आपसे सॉरी बोलने लगे, आप अपने घुटनों पर आ जाएं, रोएं, गाएं, पीटें, ये सब वो नहीं करने वाले हैं। लेकिन उन्हें एहसास हो रहा है कि आप बहुत अच्छे इंसान हैं, आपकी कोई गलती नहीं थी, कहीं ना कहीं उनकी भी कई बार गलती होती थी, फिर भी आप हर बार इस रिश्ते को बचाने के लिए उनसे बात किया करते थे, उनसे मुलाकात करते थे। तो आपका एहसान वो दिल ही दिल में मान रहे हैं और अपनी गलती को भी अपने दिल में तो मान रहे हैं। अब आपके सामने मानने की हिम्मत कई लोगों में तो है, कई लोगों में नहीं भी है। वो भले ही आपसे आके सॉरी ना बोलें, लेकिन आपसे बात करना चाहते हैं, आपसे मुलाकात करना चाहेंगे। डियर, हो सकता है कि वो आपको मैसेज करें बहुत जल्द, इसी हफ्ते हो सकता है। कई लोगों के लिए तो सात दिन और कई लोगों के लिए पंद्रह दिन में आपके पर्सन का मैसेज आ सकता है और वो आपसे कह सकते हैं अपने दिल की बात, ये सारी बातें कि हम एक नई शुरुआत कर लेते हैं, हम पुरानी बातों को भूल जाते हैं, कहीं ना कहीं हम दोनों को अभी इस रिश्ते में आगे बढ़ना चाहिए। हो सकता है कई लोग कमिटमेंट भी करें या तो फिर अगर ब्लॉक कर दिया है तो अनब्लॉक कर सकते हैं। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक पॉजिटिव एनर्जी फ्लो हो रही है। जो निगेटिविटी थी आपके इस रिश्ते में वो दूर होगी और एक पॉजिटिविटी आने वाली है। जो निगेटिव या कार्मिक लोग उनके आसपास हुआ करते थे वो उनसे दूर हो जाएंगे। I hope आप समझ गए होंगे। रीडिंग पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब हम बात करेंगे ऑप्शन नंबर टू के लिए। जिस किसी ने भी चुना है option number two, second option, और आप जानना चाहते हैं आपके लव रिलेशन में क्या गुड न्यूज़ मिल सकती है। डियर, हम यहाँ बताएं, यहाँ बहुत सारे लोग तो ऐसे हैं जो किसी को दिल ही दिल में चाहते हैं, अभी तक अपने दिल की बातें कह नहीं पाए हैं, इजहार ही नहीं किया है। और कुछ लोग तो अपने हस्बैंड या वाइफ के लिए देख रहे हैं। यहाँ बहुत सारे लोगों की एनर्जी ऐसी है जो सोशल मीडिया पर मिले हैं, सोशल मीडिया के थ्रू दोस्ती हुई है, बातचीत तो हो रही है, लेकिन मुलाकात अभी तक हुई नहीं, पर बहुत क्लोज़ आ गए हैं वो, बहुत सारी बातें करते हैं। यहाँ पर कुछ लोगों के पर्सन इंटरकास्ट इशू यहाँ बहुत ज़्यादा लग रहा है, बहुत स्ट्रॉन्ग है इंटरकास्ट इशू, लेकिन आपके पर्सन बहुत ओपन माइंडेड हैं, इन बातों को वो मानते नहीं। बहुत ज़्यादा समाज की जो बनाई हुई ये परंपराएं हैं उनको नहीं मानते हैं, बहुत ओपन माइंडेड हैं, बहुत फ्रीडम लवर हैं। एक और बात हम देख रहे हैं कि यहाँ पर आपके पर्सन बहुत सारे सपने देखते हैं आपके लिए कि आपके साथ वो कहीं जाना चाहते हैं, खूबसूरत सी जगह पर कहीं जाएंगे और आपके साथ टाइम स्पेंड करेंगे। तो इस तरह से बहुत कुछ उन्होंने आपके साथ सपने देखे हैं, बहुत कुछ सोचा है, भले ही आपसे अभी तक ना कहा हो ये बातें। डियर, यहाँ बहुत पॉजिटिव एनर्जी की वाइब्स आ रही हैं। अगर वो सोशल मीडिया पर भी मिले हैं तो हो सकता है कि आपसे वो मिलने आए, आपसे दोस्ती आगे बढ़ाना चाहते हैं, इस दोस्ती को रिश्ते में बदलना चाहते हैं, या तो फिर कहें कि वो कमिटमेंट देना चाहते हैं, आपसे एंगेजमेंट करना चाहते हैं। यहाँ पर एक और हमें चीज़ नज़र आ रही है, वो ये है कि जो लोग सोशल मीडिया पर मिले हैं या जिनके पर्सन मैरिड हैं, जिनकी फैमिली है, उन्हें थोड़ा सा संभलने की ज़रूरत है, क्योंकि आपके पर्सन आपसे गलत बातें बोलकर, आपको धोखे में रखकर, हो सकता है ये फीडबैक दे दें कि उनकी फैमिली के साथ बनती नहीं है, वो अलग रहते हैं, वो सिंगल हैं, और झूठ बोलकर आपके साथ रिश्ता बनाना चाहते हैं और वो आपको धोखा दे रहे हैं। तो अगर आप सोशल मीडिया पर मिले हैं और आपके पर्सन मैरिड हैं, या तो फिर ये बात भी उन्होंने छुपाई हुई है कि वो मैरिड हैं या उनकी फैमिली है, तो यहाँ पर थोड़ा हमें लग रहा है कि आपको अवेयर रहने की ज़रूरत है, यहाँ धोखा मिल सकता है। आपके पर्सन आपको अंधेरे में रख रहे हैं, आपको सारी बातें सही नहीं बता रहे हैं। उन लोगों के लिए जिनके पर्सन बहुत ज़्यादा अभी बातें तो करते हैं लेकिन अपने बारे में नहीं बताते, सिर्फ आपके बारे में पूछते हैं, तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए आप लोग। बाकी लोगों के लिए हम बताएं तो यहाँ पर आपके पर्सन आपके लिए बहुत सारे सपने देखते हैं डियर, वो मिलना चाहते हैं। अगर वो सच में आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं लाइफ में, तो आपको एक बात बताएं, वो आपकी फैमिली के बारे में बातें करते होंगे। ये कुछ ऐसी बातें हैं, छोटी-छोटी हैं, लेकिन अगर कोई भी इंसान इंटरेस्टेड है किसी और को अपना लाइफ पार्टनर बनाने या तो फिर अपनी ज़िंदगी में शामिल करने के लिए, तो वो हमेशा ही उसकी फैमिली को इम्पोर्टेंस देगा, हमेशा ही उसकी खुशियों को इम्पोर्टेंस देगा। सिर्फ उस इंसान को नहीं बल्कि उससे जुड़े हुए उसके दोस्त, उसके फ्रेंड्स, उसके रिलेटिव्स, उसकी फैमिली के बारे में भी बातचीत करेंगे। अगर वो ऐसा करते हैं तो आप ध्यान दीजिए कि वो आपके साथ लाइफ में सच में आगे बढ़ना चाहते हैं। पर फिर भी एक बात बता दें कि आँख बंद करके किसी पर भी भरोसा नहीं कर लेना है। ऐसा ना हो कि कोई आए, आपको यूज़ करे और आपको रोता हुआ छोड़ जाए, तो आपको ऐसा नहीं करना है। अपनी एनर्जी को बैलेंस करना है, किसी पर भी आँख बंद करके ट्रस्ट नहीं करना है। अब हम बताते हैं जिनका रिश्ता शुरुआती दौर में है, बिगनिंग हो रही है, एक नई शुरुआत हो रही है आपके इस रिश्ते में, तो आपके पर्सन आपके साथ आगे बढ़ने के लिए बहुत कुछ सोचते हैं, बहुत सपने देखते हैं। पर यहाँ पर हम बताएँ वो कैरियर को लेकर भी बहुत ज़्यादा सोचते हैं। इतना ही नहीं, सिर्फ अपने कैरियर को लेकर नहीं, बल्कि वो ये भी सोचते हैं कि आपको भी अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाहिए। हमने पहले ही बताया कि डियर ऑप्शन नंबर टू जिसने भी चुना है, आपके पर्सन बहुत फ्रीडम लवर हैं। वो चाहते हैं कि आप भी इंडिपेंडेंट रहें अपनी लाइफ में और उनको भी स्टेबल होने की ज़रूरत है। अगर वो स्टेबल हैं, बहुत अच्छी पोजीशन पर हैं, तो भी वो चाहते हैं और ग्रोथ हो। तो काफ़ी समझदार लग रहे हैं, काफ़ी मैच्योर हैं आपके पर्सन। यहाँ एक और बात लग रही है कि फैमिली इशू बहुत स्ट्रांग हो सकता है आपके पर्सन के साइड से, या तो फिर आपकी फैमिली का। कैसा हो सकता है कि फैमिली के लोग नहीं मानेंगे शायद इंटरकास्ट मैरिज करने के लिए, या तो फिर जो उनका स्टेटस है, या तो फिर जो आपका स्टेटस बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। अगर कोई एक बहुत रिच है, कोई एक बहुत जिसका नाम है समाज में, तो हो सकता है वहाँ पर इशू ये क्रिएट होंगे। पर फिर भी आपके पर्सन बहुत पॉजिटिव हैं इस रिश्ते को लेकर, आपके साथ ही आगे बढ़ना चाहते हैं। और अगर उन्हें आपका नेचर बहुत अच्छा लगता है अभी, क्योंकि वो आजमा रहे हैं, बातें आपसे करते हैं, कहीं ना कहीं ये दिल ही दिल में आपको टटोलते रहते हैं कि आपका नेचर कैसा है, आप किस हद तक उनके लिए फिट हैं, आप उनके लिए एक अच्छे लाइफ पार्टनर बनेंगे या नहीं, ये बातें उनके मन में पूरे समय रहती हैं। तो आपकी हर बात से वो कुछ ना कुछ अंदाज़ा लगा रहे होते हैं, आप ये मान लें। आपके पर्सन काफ़ी पॉजिटिव हैं आपके लिए, और आगे भी अगर उन्हें सब कुछ अच्छा लगता है तो वो आपके साथ कमिटमेंट करना चाहेंगे, एंगेजमेंट करना चाहेंगे, या तो फिर मैरिज का प्रपोज़ल भी दे सकते हैं। गुड न्यूज़ ये है आपके लिए कि बहुत सारे लोगों को कमिटमेंट मिलने वाला है। आपके पर्सन अगर सोशल मीडिया पर मिले हैं तो आपसे मिलने आने वाले हैं, और अगर आप सिर्फ सोशल मीडिया पर मिले हैं अभी तक और कुछ आपको नहीं पता है उनके बारे में, तो थोड़ा सा यहाँ पर आप सभी के लिए कॉन्शियस रहने की ज़रूरत है, अवेयर रहने की ज़रूरत है। उनके बारे में जानें, वो कहाँ जॉब करते हैं, वो सारा फीडबैक आपको लेना चाहिए, उसके बाद ही आप किसी पर भी ट्रस्ट करें।
क्योंकि एक बार इंसान धोखा अगर लाइफ में खा लेता है तो कभी भी दूसरे पर ट्रस्ट नहीं कर पाता है तो वो कंडीशन ही ना बने। आप किसी से भी धोखा ना खाएँ, उसके लिए अगर आप समझदारी दिखाते हैं तो आप इन चीज़ों से बच सकते हैं। I hope आप समझ गए होंगे। आपके पर्सन काफ़ी मैच्योर लग रहे हैं और काफ़ी पॉजिटिव एनर्जी के साथ आपके इस रिश्ते में आगे बढ़ रहे हैं। आप लोगों के लिए बता दें कि विद इन अ मंथ आपकी मुलाकात हो सकती है और जिनके पर्सन आसपास रहते हैं, मिलते जुलते रहते हैं तो हो सकता है कोई प्यारा सा गिफ्ट आपको देने का सोच रहे हैं। कोई आपकी पसंद का कोई सरप्राइज़ गिफ्ट आपको मिल सकता है उनकी तरफ़ से। गुड न्यूज़ तो डियर यही है कि आपके पर्सन अपनी फैमिली में भी बात कर सकते हैं कि आपसे ही शादी करनी है और आपसे शादी की ज़िद भी कर सकते हैं। शायद वो चाहते हैं कि आप ही उनके लाइफ पार्टनर बनो और बहुत जल्द आप दोनों की शादी भी हो, वो भी फैमिली की मर्ज़ी से। तो इसके लिए वो अपने एफर्ट्स लगा सकते हैं। I hope आपको आज की रीडिंग अच्छी लगी होगी। अगर रीडिंग अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बेल आइकन को भी दबाएँ ताकि जब भी न्यू वीडियो अपलोड हो तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। साथ ही कमेंट बॉक्स में आपको ग्रेटिट्यूड सेंड करना है उनके लिए जिनको भी आप मानते हैं। Thanks to God लिखें, thanks to angel लिखें, जिस किसी को भी आप मानते हैं उनके लिए thanks लिखें। साथ ही अपने लिए भी लिखें कि आप बहुत खुश हैं, आप जीवन में सब कुछ प्राप्त कर रहे हैं। इस तरह से जब आप पॉजिटिव एनर्जी वाले कमेंट लिखते हैं तो आपकी लाइफ में भी यही पॉजिटिव एनर्जी आती है। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय माता दी, जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए और अपनी खुशियों का ख्याल रखिए। लोग।